Good morning ladies and gentlemen, इस वीडियो में हम 22 जन्वरी के current affairs करेंगे First question है, इन में से किस city को World Capital of Architecture के लिए नामित किया गया है 2020 के लिए Right answer है, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro को 2020 के लिए World Capital of Architecture के तोर पर nominate किया गया है Rio de Janeiro, Brazil में है और ये International Union of Architects और UNESCO के एक program के तहत World Capital of Architecture का खिताब पाने वाला पहला सहर है International Union of Architects की बात करें, तो इसकी स्थापना 1948 में हुई थी ये एक International Non-Governmental Organization है इसके अलावा UNESCO की बात करें तो हाल ही में UNESCO News में था क्योंकि हाल ही में अमेरिका और इसराइल ने UNESCO को फॉर्मली छोड़ दिया है ब्राजील की बात करें तो ब्राजील एक South American country है ब्राजील की राजधनी है ब्राजीलिया और 2016 के Summer Olympic Games भी ब्राजील में ही हुए थे 2020 के Summer Olympic Games जापन के टोक्यो में होने हैं इसके अलावा हाल ही में ब्राजील के नए रास्टरपती बने है ये है मिस्टर जेयर बोल से ना रो ब्राजील हाल ही में न्यूज में था क्योंकि International Wailing Commission की जो लेटेस्ट मीटिंग थी वो ब्राजील में ही हुई थी इसके अलाव International Wailing Commission एक और इवेंट के कारण न्यूज में था हाल ही में जापान ने International Wailing Commission से अपनी सदश्यता वापिस लेने का निरने लिया है Next question है Mr. Shiv Kumar Swami जो कि एक spiritual leader थे वो किस sect से बिलोंग करते थे Right answer है Savageam वो Savageam से बिलोंग करते थे हाल ही में उनका निधन हुआ है इसके अलावा कुछ और personalities का निधन हुआ है हाल ही में Mr. Lenin Rajindran जो कि एक Malayalam फिल्म मेकर थे उनका निधन हुआ है इसके अलावा Mr. Mirnaal सेन का निधन हुआ है वो भी एक फिल्म मेकर थे इसके साथ साथ Mr. Alek Padamci जो कि एक एक एड फिल्म मेकर थे और एक थेटर परस्नेलिटी थे उनका भी हाल ही में निधन हुआ है इसके अलावा Mr. Ambris जो कि Rebell Star के नाम से जाने जाते थे हाल ही में उनका भी निधन हुआ है वो करनड़ा सिनेमा से असोसियेटिड थे नेक्स क्वेशन है कौन सा देश दूसरे World Integrated Forum को आयजित करवा रहा है राइट आंसर है इंडिया Second World Integrated Medicine Forum है वो इंडिया के द्वारा गोवा में आयजित करवाया जा रहा है इसका थीम है Regulation of Homeopathic Medical Products इसके अला गोवा में ही हाल ही में International Conference on Yoga for Public Health Care भी हुआ था इसके साथ-साथ गोवा हाल ही में यूज में था क्योंकि 49th International Film Festival of India है वो भी गोवा के पंजी में ही हुआ था इसराइल इसका फोकस कंट्री था और छारखन इसका फोकस स्टेट था इसके अलागा गोवा सरकार ने 6 महीने के लिए फिस के इंपोर्ट पर परतीबन लगा दिया है ये जो फोरम है इसका उद्गाटन आयूश मंत्री मिस्टर स्रीपद नायक करेंगे आयूश की बात करें तो आयूश है आयूरुएदा, योगा और नेच्रोपैथी युनानी, सिध्धा, एंड होमियोपैथी हाल ही में आयूस मंत्रा ले ने पहला नेच्रोपैथी डे भी आयूशित करवाया था पहला नेच्रोपैथी डे 18 नोवंबर को मनाया गया नेक्स कोश्चिन है युवा प्रवासी भातिय दिवस का आयूशक कौन सा सहर है राइट आंसर है वारानसी वारानसी में ही युवा प्रवासी भातिय दिवस आयजित करवाया जा रहा है वारानसी उत्रप्रदेश में है इस इवेंट का थीम है रोल ओफ इंडियन डायस्पोरा इन बिल्डिंग न्यू इंडिया यानि की न्यू इंडिया के निर्मान में प्रवासी भातियों की भूमी का इसका उदगाटन इंडियन प्रेमिनिस्टर मिस्टर मोधी ने किया और मौरिसुस के प्रधान मंत्री मिस्टर प्रवीन कुमार है वो इस इवेंट के चीफ गेस थे मौरिसस के बात करें तो हाल ही में मौरिसस 2018 के International Geetha Festival का Partner Country था International Geetha Festival कुरुक्षित्र में हुआ था, कुरुक्षित्र हर्याना में है तो गुजरात इसका Partner State था और मौरिसस इसका Partner Country था इसके अलावा 11th World Hindi Conference है वो भी मौरिसस में ही हुई थी इसके साथ मौरिसस में ही पानिनी Language Laboratory भी सुरू की गई ताकि हिंदी भासा का Promotion किया जा सके इसके अलावा वारानसी की बात करें तो वारानसी उत्तर प्रदेश में है और हाल ही में वारानसी में ही One District, One Product, Regional Summit हुई थी इसके अलावा हाल ही में प्रदानमंत्री मिस्टर मोदी ने देश का पहला Multimodal Terminal है जो की गंगा नदी पस्तित है उसका उधगाटन भी वारानसी में ही किया है इसके साथ साथ वारानसी में ही 6th IRRI South Asia Regional Center का भी उधगाटन किया गया IRRI का मतलब है International Rice Research Institute Next Question है भारत सरकार ने किस परतीसत पर Graded Induction के बाद महिलाओं को Military Police में भरती करने का निरने लिया है Right Answer है 20% Government of India ने Graded Induction के बाद Military Police में 20% महिलाओं को Recruit करने का निरने लिया है Military Police के बाद करें तो ये 1949 में गठित की गई थी ये Indian Army की एक ब्रांच है इसका Regimental Center Bengaluru में है Military में महिलाओं की भागिदारी की बात करें तो आर्मी में कुल 3.8% महिलाए है जबकि Indian Air Force में कुल 13.09% महिलाए है इसके अलावा Indian Navy में केवल 6.30 महिलाए है Next Question है 2019 में UNCCD के 14th Conference of Parties का आयजख कौन सा देश है Right Answer है India India 2019 में UN Convention to Combat Desertification के 14th Session का आयजख होगा ये October 2019 में होगा इससे पहले 13th Session है वो 2017 में चाइना में हुआ था UN Convention to Combat Desertification की बात करें तो ये 1994 में साइन किया गया था और 1996 से ये effective है Presently, 116 देश और European Union इसकी पार्टी है और इसका 14th Session है वो इंडिया में आय जित होगा Next Question है, हाल ही में किस देश के Central Bank ने भारतिये नोटों के उप्योग पर परतिबन लगाया है Right Answer है, नेपाल, नेपाल के Central Bank, नेपाल Raster Bank ने हाल ही में भारतिये मुद्रा के 100 पे से अधिक के नोटों पर परतिबन लगाने की घुशना की है जैसे इंडिया में RBI है, वैसे ही नेपाल में नेपाल Raster Bank है और उन्होंने 100 पे से अधिक के नोटों पर परतिबन लगा दिया है नेपाल की बात करें तो नेपाल हाल ही में न्यूज में था क्योंकि बिमस्टेक की 4th समिट है, वो नेपाल के काटमंडू में ही हुई थी Vimstack का मुख्यल्य धाका में है धाका बانगलादेश की राजधानी है और हाल ही में बانगलादेश में आम चुनाओ हुए थे उस आम चुनाओ के बाद मिस्तेख हसीना की पार्टी ने दुबारा से जीत हासिल की है बाइपर्टी के बात करें तो ये है Vimstech की पहली joint military exercise है वो भारत के पूने में हुइ थी सिरलंका की बात करें तो हाल ही में सिरलंका में political crisis के कारण सिरलंका के प्रधानमंतरी और राष्टपती निउज में थे इसके अलावा नेपाल इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेर का फोकस कंट्री भी था इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेर नई दिल्ली में आयजित हुआ और इसका थीम था Rural Enterprises in India अफगानिस्तान इसका पार्टनर कंट्री था और नेपाल इसका फोकस कंट्री जबकि जारखन इसका पार्टनर स्टेट था इस इवेंट के बाद उत्राखन को बेस्ट स्टेट का अवार दिया गया इसके अलावा नेपाल की बात करें तो सार्क का मुख्यले भी नेपाल के काठवंडू में स्थित है सार्क के स्थापना 1985 में हुई थी सार्क के मेंबर्स हैं वो हैं अफगानिस्तान, बांगलादेश, भोटान, इंडिया, मालदियूज, नेपाल, पाकिस्तान और स्रिलंका सार्क का मतलब है दक्षन इश्याई, छेत्रिय, सहयोग, संगठन इसके अलाओ नेपाल की राजानि काठमंडो में ही हाल ही में इसिया पैसिफिक की समिट हुई थी हाल ही में किने पहले सेख सउद अंतरस्ट ये प्रुसकार के लिए चुना गया है राइट आंसर है Mr. C.N. Rao Mr. C.N. Rao को पहले सेख सहूद अंतरस्टे प्रुसकार के लिए सलेक्ट किया गया है ये प्रुसकार UAE के Center for Advanced Materials के द्वारा दिया जाएगा UAE की बात करें तो UAE का मतलब है United of Emirates UAE हाल ही में यूज में था क्योंकि UAE ने 2019 को International Year of Tolerance के तोर पर घोसित किया है इसके अलावा जो GCC है यानि Gulf Corporation Council है उसका 14th सेशन भी UAE में ही होना है हाल ही में इसका 39th सेशन हुआ था ये साओधिय अरबिया की राजदानी रियाद में हुआ था GCC की बात करें तो ये है Gulf Corporation Council इसके मेंबर्स हैं कुवेत, बहरीन, कतर, UAE, ओमान और साओधिय अरबिया साओधिय अरबिया की राजदानी रियाद GCC का मुख्यले है Now coming back to Mr. C.N. Rao, Mr. C.N. Rao एक प्रशिद वेगेनिक हैं और उन्हें भारत रतन से भी सम्मानित किया गया है भारत रतन की बात करें तो इसकी स्थापना 1954 में की गई थी और भारत रतन के पहले रिसिपियंट्स है Mr. C. Rao गोपालाचारी, Mr. सरवपली राधा कृष्णन और Mr. C. V. रमन इसके अलावा एक नेचरलाइज सिटिजन और दो नोन इंडियन्स को भी भारत रतन दिया गया है Mr. Mother Teresa जो की एक नेचरलाइज सिटिजन थी उनको भारत रतन 1980 में दिया गया जबकि Mr. Khan अब्दूलगाफार Khan जिने Frontier गांधी के नाम से जाना जाता था वो नोन इंडियन्स थे और उन्हें 1987 में भारत रतन दिया गया जबकि Mr. Nielsen Mandela भी एक नोन इंडियन्स थे और उन्हें 1990 में भारत रतन दिया गया Next question है हाल ही में किस राज्य सरकार ने Startup और Innovation Policy 2018 से 2023 सुरू की है Right answer है तमिलाडू हाल ही में तमिलाडू सरकार ने Startup और Innovation Policy की सुरूआत की है तमिलाडू हाल ही में न्यूज में था क्योंकि तमिलाडू के Mr. D. Gukais है वो भारत के सबसे youngest Grandmaster बने है विश्व में वो दूसरे सबसे youngest Grandmaster है यूकरेन के सरगी करजानीन है वो सबसे youngest Grandmaster है विश्व में इसके अलावा तमिलाडू की बात करें तो हाल ही में नीतियायोग ने Second Delta Ranking जारी की थी Aspirational District Program के तहत इसमें तमिलाडू के विरुद नगर ने Top Position हासिल की है जबकि जारकन का पाखूर है वो Bottom Position पर है इसके अलावा भारत का पहला Music Museum है वो भी तमिलाडू के थिरुद यारों में स्तित होगा इसके साथ साथ हाल ही में नीतियायोग ने SDZ India Index 2018 जारी की है इस Index के हिसाब से हिमाचल प्रदेश, केरल और तमिलाडू Top Performing States है जबकि आसाम, बिहार और उत्र प्रदेश है वो Worst Performing States है इसके अलावा तमिलाडू Administration की बात करें तो Mr. E. पलनी स्वामी है वो तमिलाडू के मुख्य मंत्री है जबकि Mr. बनवारी लाल पुरोहित है वो तमिलाडू के राजयपाल है Next question है वर्ल्ड के पहले Artificial Meteor Shower के लिए सैटलाइट लौंज करने वाला देश कौन सा है? Right answer है जापान हाल ही में जापान की Space Agency जापान Aerospace Exploration Agency ने एक सैटलाइट लौंज की है ये विशु के पहली Artificial Meteor Shower करने के लिए लौंज की गई है इसके लावा जापान की बात करें तो जापान के प्रधानमंतरी है Mr. Sinjo Abe और हाल ही में भारत और जापान के बीच 75 बिलियन डोलर का Currency Swap Agreement हुआ है इसके लावा जापान 2020 के Summer Olympic Games का आयजक है 2020 के Summer Olympic Games जापान के Tokyo में होने है हाल ही में Mr. बिरेंदर प्रशाद है उनको Chief Dimission के तोर पर खोसित किया है 2020 के Tokyo Olympic Games के लिए Mr. बिरेंदर प्रशाद Indian Weightlifting Federation के President है Tokyo Olympic Games की बात करें तो मैरी तोवा है वो 2020 के Summer Olympic Games का मैसकोट है जबकि Somiety है वो 2020 के Summer Para Olympic Games का मैसकोट है इसके अलावा हाल ही में जापान न्यूज में था क्योंकि जापान ने एक Controversial Low तयार किया है जिसके तहत Foreign Blue Collar Workers को जापान में काम करने का उसर मिलेगा इसके साथ साथ हाल ही में Dr. रतनलाल है उनको 2019 का जापान प्राइज दिया गया है उनके Sustainable Soil Management में Contribution के लिए Thank you and that's all for the day